ये है Apple iPhone 13 Pro और ये premium कैटेगरी में आता है। वैसे अगर premium कैटेगरी की बात करें तो सबसे ज़्यादा जो फ़ोन्स हैं वो Apple के ही बिकते हैं। तो इस video में मैं आपको Apple iPhone 13 Pro के बारे में बताने वाला हूँ, इसकी अनबॉक्सिंग करके बताने वाला हूँ और एक क्विक कंपैरिजन करने वाला हूँ 13 Pro versus 12 Pro, खास करके जो डिज़ाइन है उसको लेके। इससे आपको एक अच्छा आइडिया मिल जाएगा कि आपको अपग्रेड करना चाहिए या नहीं, और इस हैंडसेट के फीचर्स क्या है, इसका जो परफॉर्मेंस है वो कैसा है, गेम्स इस पर कैसे चलने वाले हैं और जो camera क्वालिटी है। वैसे मैं आपको बता दूं, इसका जो camera है उसमें Apple ने एक यूनिक चीज़ ऐड किया हुआ है जो कि इसे काफ़ी इंटरेस्टिंग बनाता है। वैसे ऑफकोर्स इसका जो camera है एक्सीलेंट लेवल का है। camera सैम्पल्स मैंने इंक्लूड किया हुआ है, ये सारी जानकारी आपको इस video में मिल जाएगी, इसलिए देखते रहिए। तो ये है iPhone 13 Pro का बॉक्स पैक। मैंने ये ब्लू कलर सेलेक्ट किया हुआ है, काफ़ी इंप्रेसिव दिखता है। और बॉक्स में इस हैंडसेट के अलावा आपको ये केबल मिलने वाला है। अब ये जो केबल है इसमें USB type C connector है और एक लाइटनिंग कनेक्टर दिया हुआ है। वो इसलिए क्योंकि ये जो smartphone है इसमें Apple अभी भी लाइटनिंग पोर्ट का ही उपयोग कर रहा है। तो कॉमन सेंस की बात है कि Apple इस प्रकार के केबल का उपयोग करने वाला है। और टाइप सी केबल इसलिए क्योंकि जो premium smartphones हैं उनका जो चार्जर है उसमें टाइप सी पोर्ट होता है। और Apple का 11 Pro smartphone अगर आपको याद होगा, जिसके साथ में चार्जर Apple ने दिया था, वो भी टाइप सी पोर्ट के साथ में आया था। तो बॉक्स में चार्जर नहीं दिया हुआ है। और इसके अलावा ये देखिए, ये है सिम ट्रे इजेक्टर पिन, बुकलेट और ये है Apple का स्टिकर। जितने भी नए आईफोन्स लॉन्च हो रहे हैं उनकी जो क्वालिटी है उसे काफ़ी हद तक इम्प्रूव किया जा रहा है, मतलब कि जो टफनेस है ये और भी बेहतर होते जा रहा है। इस पर surgical grade stainless steel frame का उपयोग किया गया है और इसमें स्क्रैच रेजिस्टेंट सिरेमिक ग्लास का उपयोग किया गया है, जो कि जितने भी smartphones मार्केट में अवेलेबल हैं उनसे सबसे ज़्यादा टफ है। लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि ये जो smartphone है अगर आपके हाथ से गिरता है तो इसे कुछ नहीं होने वाला है। बहुत कुछ आपके लक पर भी डिपेंड करने वाला है। चलिए मैं इसका कंपैरिजन iPhone 12 Pro के साथ में करता हूँ क्योंकि कुछ design changes हैं। वैसे अगर आप डायमेंशंस देखें तो ज़्यादा अंतर नहीं है, लेकिन अगर आप यहाँ पर ध्यान से देखें जो पावर बटन है उसका पोजीशन थोड़ा सा चेंज हो गया है। लेफ्ट हैंड साइड पर भी जो बटन्स हैं इनका जो पोजीशन है ये चेंज हो गया है। जो सिम स्लॉट है इसका पोजीशन भी ये देखिए चेंज हो गया है। ये है 13 Pro और ये है 12 Pro। ये देखिए साइड बाय साइड कंपैरिजन। नीचे से डिज़ाइन और जो पोर्ट्स का पोजीशन है वो सेम है। camera की अगर बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो कैमरे का साइज़ है वो 13 Pro पर बड़ा है और ये जो एरिया है ये भी काफ़ी बड़ा है अगर हम 12 Pro के साथ में कंपैरिजन करें तो। और अगर साइड से आप देखें तो जो कैमरे का बम्प है ये भी ज़्यादा है 13 Pro पर। 12 Pro का वज़न 187 ग्राम्स के आसपास है और 13 Pro का वज़न 205 ग्राम्स के आसपास है। एक्चुअली मैं फील कर पा रहा था कि इसका जो वज़न है ये थोड़ा सा ज़्यादा है। ये 6.1 इंचेस का डिस्प्ले है, 2532 बाय 1170 पिक्सल्स रेजोल्यूशन के साथ में आता है। 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट इस पर दिया हुआ है, एच डी आर टेन सपोर्ट करता है, डॉल्बी विजन भी सपोर्ट करता है और ये 1000 निट्स ब्राइटनेस सपोर्ट करता है, 1200 निट्स पीक ब्राइटनेस। धूप में डिस्प्ले बहुत ही बढ़िया तरीके से विजिबल है। अगर आपने पहले कभी iPhone यूज़ किया होगा तो इसका जो डिस्प्ले है ये आपको और भी बेहतर एक्सपीरियंस देने वाला है, खास करके इसलिए क्योंकि ये अडेप्टिव रिफ्रेश रेट के साथ में आता है, मैक्सिमम 120 हर्ट्ज। Apple ज़्यादा करके जो टेक्निकल स्पेसिफिकेशंस है उसके बारे में ज़्यादा जानकारी नहीं देता है। वैसे इसमें सिक्स जी बी रैम है और जो स्टोरेज स्पेस है ये one twenty eight, two fifty six, five hundred and twelve या फिर वन टी बी ऑप्शंस में अवेलेबल है। ये हैंडसेट डुअल सिम सपोर्ट करता है। ये देखिए यहाँ पर है सिम स्लॉट और इसमें से एक सिम जो है फिजिकल सिम आप यूज़ कर सकते हैं और दूसरा सिम जो है उसे आपको ई सिम बनाना पड़ेगा, मतलब कि एक ई सिम का आप उपयोग कर सकते हैं। ये आई ओ एस 15 रन कर रहा है आउट ऑफ द बॉक्स. और अच्छी बात Apple की ये है कि जब कभी कोई नया iPhone लॉन्च होता है तो जो ऑपरेटिंग सिस्टम है वो भी नया होता है और जो पुराने फ़ोन्स हैं उन पर भी ये नया ओ एस रोल आउट किया जाता है जिस दिन नया फ़ोन लॉन्च होता है। जो इम्पोर्टेंट चीज़ Apple ने ऐड किया हुआ है camera में, अगर आप सेटिंग में जाएंगे या फिर जब आप कैमरे को पहली बार यूज़ करते हैं तब आपको वो दिख जाएगा, लेकिन अगर आपको वो चेंज करना है एनी टाइम तो सेटिंग में जाके कैमरे का जो ऑप्शन है यहाँ पर जाके ये देखिए यहाँ पर PhotoGraphic Style का ऑप्शन दिया हुआ है। तो यहाँ पर उन्होंने बहुत सारे ऑप्शंस दिया हुआ है, जैसे कि ये देखिए standard, rich contrast, vibrant, warm और कूल। आमतौर पे Apple का जो camera होता है बाय डिफ़ॉल्ट पहले जो आते थे वो वार्म स्टाइल यूज़ करते थे, लेकिन अब यहाँ पर Apple ने हमें ऑप्शन दिया हुआ है कि हम कूल चूज़ कर सकते हैं या फिर आपका जैसा रिक्वायरमेंट है उसके हिसाब से आप चूज़ कर सकते हैं। और फॉर एग्जांपल अगर आप फ़ोटो मोड में हैं तो ये देखिए यहाँ पर टैप करने से आपको फिर से जो टोन है और जो वार्मथ है इसे आप कंट्रोल कर सकते हैं। ये देखिए किस प्रकार से जो कलर है ये चेंज हो रहा है। तो ये काफ़ी इंटरेस्टिंग फीचर ऐड किया हुआ है। और पहले जो आईफोन्स होते थे उसमें आपको एक वार्म स्टाइल ही मिलता था, तो यहाँ पर आप चेंज कर सकते हैं। किसी को वार्म कलर्स पसंद आते हैं, किसी को कूल कलर्स पसंद आते हैं, तो यहाँ से आप आसानी से एडजस्ट कर पाएंगे। iPhone 13 series में इतने सारे स्टाइल्स दिया हुआ है, तो जब हम कंपैरिजन करेंगे इसे दूसरे smartphone के साथ में तो जो स्टाइल है हमें चूज़ करना पड़ेगा और जैसा पिक्चर स्टाइल आप चूज़ करने वाले हैं वैसा ही आपको फ़ोटो स्टाइल मिलने वाला है, डेफिनेटली अलग होगा। तो ये जो कंपैरिजन प्रोसेस है इसे काफ़ी मुश्किल कर देता है। इसमें जायरो ई आई एस दिया हुआ है ताकि आप स्टेबल वीडियोस शूट कर पाएँ। ये फोर के एट सिक्सटी एफ पी एस में शूट कर सकता है मैक्सिमम। यहाँ पर ट्रिपल camera सेटअप दिया हुआ है। जो कैमरे का साइज़ है ये काफ़ी बड़ा है। 12 मेगापिक्सल के तीन कैमराज हैं जिसमें वाइड एंगल, टेलीफोटो और अल्ट्रा वाइड लेंस दिया हुआ है। और ये जो चीज़ आप देख रहे हैं ये T O F three D LiDAR scanner है, डेप्थ को स्कैन कर सकता है। एक स्पेशल एप्लीकेशन है, उसका उपयोग करके आप थ्री डी मैपिंग भी कर सकते हैं। तो ये काफ़ी कमाल की चीज़ है। जो सेल्फी कैमरा आगे की तरफ दिया हुआ है ये है 12 मेगापिक्सल का, और ये जो नॉच आप देख रहे हैं इसका जो साइज़ है ये थोड़ा सा कम हो चुका है अगर हम iPhone 12 Pro के साथ में कंपैरिजन करें तो। चलिए अब मैं आपको वो जो इंपॉर्टेंट चीज़ है कैमरे में उसके बारे में बताता हूँ। ये देखिए, ये है कैमरे का इंटरफेस, और Apple के जो कैमराज होते हैं इनका जो इंटरफेस होता है बहुत ही सिंपल होता है। इसमें नाइट मोड नहीं होता है, ऑटोमेटिकली डिटेक्ट करता है कि कब नाइट मोड को एक्टिवेट करना है। और ये नया फीचर ऐड किया हुआ है सिनेमैटिक, जो कि बेसिकली जो फेस या फिर ऑब्जेक्ट है उसे डिटेक्ट करता है ऑटोमेटिकली और आप स्विच कर सकते हैं, एक स्मूथ ट्रांजिशन देता है। ये देखिए, ये इस प्रकार से काम करता है जैसे कि आपको सिनेमा में देखने को मिलता है। तो इस प्रकार के सिनेमैटिक वीडियोस आप इस smartphone से बड़ी आसानी से शूट कर पाएंगे। कैमरा क्वालिटी की अगर बात करें तो एक्सीलेंट है। ये देखिए, मैंने वाइड एंगल मोड में ये शॉट शूट किया हुआ है, नाइट शॉट है, और ये एक और शॉट है नाइट शॉट जो कि नॉर्मल मोड में शूट किया हुआ है। और ये देखिए, ये है पोर्ट्रेट शॉट, एज डिटेक्शन काफ़ी बढ़िया है और जो स्किन टोन्स है ये भी काफ़ी नेचुरल है। एक और पोर्ट्रेट शॉट, ये है लॉन्ग शॉट्स, एक और पोर्ट्रेट शॉट, ये थ्री एक्स जूम है, ये है वाइड एंगल और ये है वन एक्स जूम। सेल्फी भी काफ़ी बढ़िया शूट कर लेता है। इसमें ए फिफ्टीन बायोनिक चिपसेट का उपयोग किया गया है जो कि फाइव एन एम प्रोसेस है। ये हेक्सा कोर है। जी हाँ, हेक्सा कोर। आमतौर पे जो एंड्रॉयड के smartphones होते हैं वो ऑक्टा कोर पावर्ड होता है, लेकिन ये हेक्सा कोर उन ऑक्टा कोर को ज़बरदस्त टक्कर देता है। वो इसलिए क्योंकि जैसे कि मैंने कहा, Apple के पास हार्डवेयर कंट्रोल भी है as well as software control भी है। Apple iPhone 13 Pro बहुत ही पावरफुल smartphone है। इस पर ये जो कॉल ऑफ ड्यूटी गेम मैं खेल रहा हूँ, देख सकते हैं कि वेरी हाई और मैक्स पर मैंने इसे सेट किया हुआ है और इस पर ये बहुत ही स्मूथली चलता है। इनफैक्ट मुझे Apple के जो smartphones हैं इन पर इस प्रकार के जो हाई एंड गेम्स हैं इन्हें खेलने में मुझे काफ़ी मज़ा आता है। और जब मैं आपको बैटरी परफॉर्मेंस के बारे में बताऊंगा तब आपको समझ में आ जाएगा कि मैंने वाकई में ये जो smartphone है इस पर बहुत ज़्यादा इस कॉल ऑफ ड्यूटी गेम को खेला है। ये लीजिए, गेम शुरू हो चुका है और ये जो गेम है मैंने काफ़ी टाइम खेला है। ये हैंडसेट बिल्कुल भी हीट अप नहीं होता है। ये देखिए, बहुत ही स्मूथ एक्सपीरियंस आपको मिलने वाला है। जहाँ तक बैटरी परफॉर्मेंस का सवाल है, इस पर मुझे काफ़ी बढ़िया बैटरी लाइफ मिल रही है। और आपने काफ़ी लोगों से सुना होगा कि ये जो iPhone 13 Pro है इसकी जो बैटरी लाइफ है काफ़ी अच्छी है, और येस काफ़ी अच्छी है। और ये भी 120 हर्ट्ज़ रिफ्रेश रेट होने के बावजूद। ये देखिए बैटरी परफॉर्मेंस यहाँ से आपको आइडिया मिल गया होगा। और ये है लास्ट टेन डेज़ का average screen on time five hours के आसपास है, जो कि अगेन काफ़ी अच्छा है। और अगर आप ये देखें, कॉल ऑफ ड्यूटी गेम मैं सबसे ज़्यादा यहाँ पर खेल रहा हूँ। Facebook next option, Netflix next option. तो इससे आप समझ गए होंगे कि मैं इस हैंडसेट का काफ़ी ज़्यादा उपयोग कर रहा हूँ। हैवी यूसेज खास करके गेमिंग के लिए है। वैसे मेरे पास दो smartphones हैं, एक ये है और एक एंड्रॉयड smartphone है जो कि मेरा जो प्राइमरी फ़ोन है वो है। उसमें मुझे ज़्यादा करके कॉल्स आते हैं। यहाँ पर मैं जब कभी मुझे फ्री टाइम मिलता है तो ये सारे जो ऐप्स आप देख रहे हैं इन्हें मैं यूज़ करता हूँ। इस हैंडसेट में एनएफसी दिया हुआ है और इसमें स्टीरियो स्पीकर्स दिया हुआ है। तो ये है Apple iPhone 13 pro। ये I P six eight certified भी है, मतलब कि वाटर रेजिस्टेंट है। वैसे तो इस पर टफ मटेरियल का उपयोग किया गया है, लेकिन अगर आपके हाथ से गिरता है तो डैमेज भी हो सकता है, आपके लक पर डिपेंड करता है। इसके ऊपर मैं एक वीडियो बनाने वाला हूँ अलग से, तो वो जो वीडियो है ज़रूर देखिए। अब ये जो 13 pro मेरे पास है, उसका जो प्राइसिंग है ये है तकरीबन वन लाख नाइनटीन थाउजेंड के आसपास। जहाँ से आप इसे ख़रीद सकते हैं उसका लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। इस video को लाइक ज़रूर कीजिए और देखते रहिए।